हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे, स्वस्थ होंगे और नाम जप ज़रूर से कर रहे होंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं आज आपके स्पिरिट गाइड्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, आज आपके स्पिरिट गाइड्स की क्या गाइडेंस है आपके लिए। यूनिवर्स प्लीज़ मुझे बताइए मेरे व्यूअर्स के स्पिरिट गाइड्स की आज क्या मैसेज है, क्या मैसेजेस हैं मेरे व्यूअर्स के स्पिरिट गाइड्स के, उनके लिए आज क्या मैसेज है। वाह, देखिए सरस्वती माँ, आप ये देख पा रहे होंगे दो कार्ड्स आज फिर से ये अगेन, इसके पहले वाली रीडिंग में भी आपके स्पिरिट गाइड्स के लिए सरस्वती माँ और गणेश जी ही आए थे। तो डेफिनेटली यहाँ पे व्यूअर्स आपके जीवन से, हाँ, आपके अंदर कुछ ऐसे स्किल्स डेवलप की जा रही है, ऐसे स्किल्स जो आपको है ना, कह, कहते हैं ना, बोलने में एकदम एक्सपर्ट होते हैं, उस तरीके की आपको एनर्जी में लेकर आ रहे हैं। आपका बुद्धि, आपकी विजडम, आपकी नॉलेज इतनी ज़्यादा आपकी इंक्रीज़ होने वाली है, इंक्रीज़ होगी और बहुत ही ज़्यादा मतलब आपका जो ऑरा होगा ना वो इतना अट्रैक्टिव होगा। यहाँ पे आप इतनी अबंडेंस अट्रैक्ट कर रहे हैं इस वक्त, जो आप नाम जप कर रहे हैं, अपने इष्ट से कनेक्ट हो रहे हैं। हो सकता है कुछ व्यूअर्स जो है वो गणपति जी को भी मानते हों, तो अगर आप मानते हैं या आपने उनके लिए कुछ किया है तो यहाँ पे आपको गणपति जी भी आपके स्पिरिट गाइड जो है वो ब्लेसिंग्स दे रहे हैं इस कार्ड के थ्रू, इन दोनों कार्ड्स के थ्रू यहाँ पे। और साथ ही मुझे ये भी इंट्यूशन आ रहा है कि अगर आपका व्यूअर्स आप में से किसी का अगर कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट बजाने का पैशन है, आप बजाना चाहते हैं, म्यूज़िक से रिलेटेड आपका पैशन है, तो वो आपको यहाँ पे अपनी हॉबी को, अपने पैशन को यहाँ पे कंटिन्यू रखने के लिए कहा जा रहा है। या फिर अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो आप उसको शुरू भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आ, उससे आपकी हीलिंग होगी यहाँ पे। ओके, यहाँ पे आप की आपकी सोल की हीलिंग होगी यहाँ पे। डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे उससे नया सीखने को मिलेगा। आपकी हीलिंग होने के बाद यहाँ पे कुछ ग्रोथ होगी यहाँ पे। मैंने अभी ट्रिपल टू भी देखा, देखिए। और जब आप यहाँ पे अपने आप को हील करते हैं तो उसके साथ आपको यहाँ पे कुछ ब्लेसिंग्स यूनिवर्स की तरफ से मिलने वाली है बहुत ही जल्दी। आपकी विजडम तो इंक्रीज़ हो ही रही है, है ना, क्योंकि यहाँ पे गणेश जी और सरस्वती माँ का एक साथ आना, तो ये तो आप समझ ही सकते हैं कोई बिग साइन है, बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में चल रहा है। आप स्पिरिचुअल सोल हो सकते हैं यहाँ पे definitely. Thank you, thank you, thank you so much Ganesha, thank you Saraswati माँ, थैंक यू स्पिरिट गाइड्स.
और देखिए अगेन यहाँ पे गरुड़ देवता जी आए हैं। आपके जीवन से गरुड़ देवता जी जो है ना नेगेटिविटी को तो रिलीज़ कर ही रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पे आपका और आपके पर्सन का जो थ्रोट चक्रा जो ब्लॉक है, ओके, हो सकता है आप सेपरेशन में हो, नो कांटेक्ट में हो, आपके पर्सन ने आपसे इस कनेक्शन के बारे में कोई बात ही नहीं की हो अभी तक, लेकिन अब आपके पर्सन इस कनेक्शन के बारे में बात करेंगे, खुल के बात करेंगे और आपको क्लैरिटी भी देंगे। और साथ में यहाँ पे आप और आपके पर्सन दोनों ही यहाँ पे स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, ओके, दोनों ही आप स्पिरिचुअल सोल्स हैं, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में भी है। यहाँ पे मैंने अभी ट्रिपल थ्री भी देखा, तो इस बात का कंफर्मेशन है कि आप यहाँ पे ट्रिपल, आप यहाँ पे एक तो सोल जर्नी पे है, ओके, अपनी सोल की ग्रोथ के ऊपर यहाँ पे आप काम कर रहे हैं, ऑलरेडी आप अपनी हीलिंग कर रहे हैं, हीलिंग आपकी चल रही है, ओके। वाह, देखिए नेक्स्ट आया है यहाँ पे हनुमान जी। तो हनुमान जी आपकी भक्ति, आपकी जो स्पिरिट गाइड्स है ना, आपको इतना डिवोटेड, आपकी भक, आपके अंदर जो ना भक्ति जो है कूट कूट कर भरने वाली है, ओके। जिस तरीके से हनुमान जी श्री सीताराम जी के भक्त थे ना, वैसी भक्ति का आशीर्वाद आपके स्पिरिट गाइड्स आपको दे रहे हैं, क्योंकि आपके डिवोशन से, आपके डिटर्मिनेशन से आपके स्पिरिट गाइड्स बहुत ज़्यादा खुश हैं यहाँ पे। और अगेन मैं यहाँ पे यही फील कर पा रही हूँ कि आपका और आपके पर्सन का यहाँ पे throat chakra, heart chakra heal हो रहा है। हार्ट चक्रा तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ व्यूअर्स का हील हो चुका है, या फिर बहुत जल्दी आपका और आपके पर्सन का हार्ट चक्रा यहाँ पे हील होने वाला है। और इसी के साथ में यहाँ पे आपको यहाँ पे स्ट्रेंथ में लेकर आया जा रहा है। आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कहना चाहते हैं कि अब आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन आ रही है या आने वाली है, उनमें आपको फ़ाइट करने की ज़रूरत पड़ेगी। फ़ाइट मतलब आपको ऐसा लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, लेकिन अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग करना है, मेंटली, फिजिकली, इमोशनली अपने आप को तैयार रखना है। कुछ ऐसा आएगा या जो आपके लिए कुछ बड़ा आपको करना होगा, ओके, आपके लिए कुछ यूनिवर्स ऐसी ब्लेसिंग्स लेकर आ रहे हैं, कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहे हैं जहाँ पे आपको फिज़िकल, मेंटल स्टेबिलिटी, स्ट्रेंथ की ज़रूरत होगी, ओके। तो उसके लिए आपको यहाँ पे तैयार कर रहे हैं। आपको हो सकता है थोड़ा यहाँ पे अनकंफर्टेबल फील हो, या फिर ऑलरेडी अगर आप ऐसे सिचुएशन में हैं तो ये सिचुएशन थोड़ी आपको अनईजी जैसी फील होगी, है ना, थोड़े समय के लिए होगी, लेकिन जब आप इसको अच्छे से पार कर लेंगे, इस सिचुएशन को अच्छे से हैंडल कर लेंगे, उसके बाद आपकी जो ग्रोथ होगी ना, वो आपकी ग्रोथ को कोई नहीं रोक पाएगा, ओके। और यहाँ पे आपको सेल्फलेस सर्विस करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो यहाँ पे आपका बहुत जल्दी, मैं यही फील कर पा रही हूँ कि आपको यहाँ पे बहुत जल्दी जो है स्पिरिट गाइड्स आपको आपकी सोल पर्पस से यहाँ पे कनेक्ट करवाने वाले हैं, ओके। अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी में है, और अगर आपको अभी तक सोल पर्पस नहीं मिला है तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे सोल पर्पस आपका मिलने वाला है। महादेव शिवा, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो आपका यूनियन हो रहा है, आपका इनर यूनियन हो रहा है, आपके ईस्ट से आप कनेक्ट हो रहे हैं। और जब आपका इनर यूनियन हो रहा है तो आप अपने पर्सन से भी, आप अगर ट्विन फ्लेम जर्नी में है तो यहाँ पे आपका पर, आपका फाइव डी में भी यहाँ पे यूनियन हो रहा है, ओके। फाइव डी में या तो आप यूनाइट हो चुके हैं या फिर बहुत जल्दी आप फाइव डी में यूनाइट होंगे और आप, आपका इनर यूनियन होगा, आपका D M D F energy balance होगा आपका और आपके काउंटर पार्ट का। और उसके साथ में भी यहाँ पे आप थ्री डी में भी आप अपना यूनियन मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस वक्त, ओके। थ्री डी में भी, फिजिकल वर्ल्ड में भी आप यूनाइट होंगे बहुत जल्दी यहाँ पे। और अगर आप अपने मैरिज से रिलेटेड आपको कोई कंसर्न था, मैरिज से आपका ये सवाल था कि आप जिन भी पर्सन को माइंड में रखकर ये रीडिंग देख रहे हैं व्यूअर्स, तो उनके साथ आपकी मैरिज होगी नहीं होगी, तो डेफिनेटली आने वाले साल में यहाँ पे आपकी मैरिज उनसे होगी, ओके। ये कार्ड यहाँ पे यही कह रहा है कि आपकी यहाँ पे उनसे मैरिज होगी। बस आपको अपने ऊपर फोकस रखना है, आपको डेस्परेट नहीं होना है कि मेरी शादी होगी कि होगी कि नहीं होगी, कब होगी, आपके पार्टनर आपको कब आके कमिटमेंट देंगे, इस तरीके से आपको उसके लिए डेस्परेट नहीं होना है, है ना। अगर आपने मैरिज मैनिफेस्ट की है तो मैरिज होगी, या फिर भी जिस भी तरीके से आपने अपना यूनियन मैनिफेस्ट किया ना, उस तरीके से यहाँ पे आपकी, आपका यूनियन यहाँ पे हो रहा है। बहुत जल्दी आप यूनाइट होंगे आपके पर्सन से, ओके। और साथ में यहाँ पे मुझे ये भी इंट्यूशन आ रहा है कि आपको यहाँ पे अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं तो यहाँ पे अपना नाम जप आपको बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपनी स्पिरिचुअलिटी पर, अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ पर ध्यान देना है, ध्यान देना है आपको, है ना, मेडिटेशन करना है। कि ध्यान वर्ड से मुझे यही इंट्यूशन आ रहा है कि आपको मेडिटेशन करना है, अपने अंतरात्मा की आवाज़ को सुनना है, आवाज़, उस आवाज़ को सुनना है जो आपसे कुछ कहना चाहती है, आपको कुछ गाइड करना चाहती है, ओके। तो ये आपको चेक करना होगा, आपको अपना ध्यान लगाना होगा, अपने इष्ट से बात कीजिए, अपने इष्ट से कनेक्ट होइए ताकि आप उस आवाज़ को सुन सके, अपने अंतरात्मा की आवाज़ को, ओके। यमदूत का कार्ड, यमा, आप हम सभी जानते हैं यमदूत का कार्ड, डेथ का कार्ड। तो डेफिनेटली यहाँ पे कोई फेज़ आपका ख़त्म हो रहा है, कोई पैटर्न आपका यहाँ पे यूनिवर्स ख़त्म कर रहा है, आपके स्पिरिट गाइड्स ना, जो आपका लंबे समय से यहाँ पे एक नेगेटिव पैटर्न जो चल रहा था, या हो सकता है आप कोई पैटर्न ऐसा कंटिन्यूसली रिपीट कर रहे थे जो आपकी सोल ग्रोथ में यहाँ पे ब्लॉकेज का काम कर रहा था, तो उस ब्लॉकेज को यहाँ से रिलीज़ कर रहे हैं। और जब ये ब्लॉकेज यहाँ से रिलीज़ हो रहा है तो यहाँ पे आप एक ट्रांसफॉर्मेशन के दौर से गुजर रहे हैं। अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में है, स्पिरिचुअल पाथ पर हैं, ओके, या फिर आप भक्ति के मार्ग पर हैं, तो आपकी लाइफ में, आपकी ग्रोथ में यहाँ पे एक ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। आप अपने इष्ट से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पाएंगे, आप अपनी इंट्यूशन पावर को सुन पाएंगे यहाँ पे। और साथ ही मैं ये भी देख पा रही हूँ कि, या ये भी फील कर पा रही हूँ कि आपके आसपास आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड्स हर वक्त रहते हैं आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, ओके। लेकिन वो आपको, आपकी तरफ आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप उनसे हेल्प, अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए तो आप उनसे हेल्प मांगे। यहाँ पे आपको हेल्प मांगने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जिन्हें डेथ का भय हो सकता है ना, हो सकता है, लेकिन तो आपको उस भय से भी यहाँ से आपके स्पिरिट गाइड्स बाहर निकाल रहे हैं। ओके व्यूअर्स, तो ये थी आपकी आज के स्पिरिट गाइड्स की मैसेजेस। आई होप आपको अच्छे लगे हो। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में भी आके ज़रूर बताइएगा कि रीडिंग आपको कैसी लगी। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। ओके, जय Shri Krishna, God bless you, Radhe Radhe.